हे हाय एवरीवन, मैं वैशाली आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Let's Dream Together पर। जैसा कि आप सभी को पता है, DSSSB बोर्ड ने ऑलरेडी नॉन टीचिंग एग्जाम्स के लिए जो नॉन टीचिंग पोस्ट होती हैं उनके लिए डेट्स रिलीज कर दी गई हैं और अभी जून में कुछ एग्जाम्स कंडक्ट होने वाले हैं और आशा करते हैं कि आने वाले कुछ महीनों में जो आपके पीजीटी और टीजीटी के फॉर्म रिलीज हुए थे उनकी भी एग्ज़ाम डेट रिलीज हो जाएगी। डीएसएसबी जो है उनको भी कंडक्ट कराने वाला है। तो उसी के लिए इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी कि जो ये आपका पीरियड चल रहा है इस दौरान आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, अपनी रिवीजन स्ट्रेटजी कैसी रखनी चाहिए, रिवीजन के दौरान क्या-क्या गलतियाँ नहीं करनी चाहिए एंड कैसे आपको जो है कंसिस्टेंसी मेंटेन रखनी चाहिए, डीमोटिवेशन हो रहा है तो कैसे आप उस डीमोटिवेशन को दूर कर सकते हैं। तो ये सारे पॉइंट्स जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आई होप आप एंड तक इस वीडियो को देखेंगे और जो भी आपके फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं या फिर फ्यूचर में इस एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे, आप उनके साथ ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। uh, मेरा मानना यह है कि आप सभी के लिए काफ़ी हाई टाइम है और इस टाइम के दौरान आपको जो है अपनी मेंटल हेल्थ के साथ साथ फिजिकल हेल्थ का भी ध्यान रखना चाहिए। ये प्रिपरेशन की जो जर्नी होती है, हम इसमें क्या करते क्या हैं कि आ, सिर्फ अपनी प्रिपरेशन पे ही ध्यान रखते हैं, जो हमारी मेंटल हेल्थ है, फिजिकल हेल्थ है, उसको काफ़ी इग्नोर करते हैं। सोचते हैं एक बार एग्ज़ाम हो जाए, क्लियर हो जाए और जॉब लग जाए, उसके बाद जो है हम अपनी फिजिकल हेल्थ का ध्यान देंगे। बट मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगी कि ये गलती बिल्कुल भी ना करें, अपनी फिजिकल हेल्थ का अपनी प्रिपरेशन जर्नी में ही ध्यान रखें, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। लाइफ में और कुछ हो ना हो, आपके पास हेल्थ होनी चाहिए, because you know that health is wealth. Preparation की जर्नी है, इसके दौरान आप कोशिश करिएगा कि आप हेल्दी खाना खाएँ कम से कम, और कोशिश करिएगा कि दिन में एक बार आप इन्वायरमेंट में बाहर निकल रहे हैं, ठीक है, आपके आसपास ग्रीनरी है, आप उसको फील करिए, इंजॉय कीजिए, ताकि आप थोड़ा स्ट्रेस फ्री हो सकें। तो ये सब आप कर सकते हैं अपनी फिजिकल हेल्थ का ध्यान रखने के लिए। बात करें हम मेंटल हेल्थ का, तो हमारे क्या इश्यूज रहते हैं बेसिकली जर्नी के दौरान हम प्रिपरेशन पे फोकस कम कर पाते हैं और हमारा फोकस रहता है रिजल्ट पे कि क्या एग्जाम क्लियर होगा, क्या मैं इस एग्जाम को निकाल पाऊँगी, क्या मेरी जॉब लगेगी इस साल या नहीं लगेगी। तो इन सब का बर्डन अपने माइंड में नहीं लेके चलना है। सिर्फ ये आप ध्यान रखिए कि डेली आपको अपने दिन को बनाना है, ठीक है, कि आप रात को सेटिस्फेक्शन के साथ सो रहे हैं कि यहाँ आज मैंने ये सारे काम अपने जो डेली टारगेट्स मैंने बनाए थे वो कंप्लीट कर दिए। और धीरे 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 जब आप अपने टारगेट्स को कंप्लीट करते जाएँगे तो पाइल अप बनता जाएगा, बनता जाएगा और प्रैक्टिस से ही आपका जो है रास्ता सक्सेस की तरफ जाएगा। तो डेली रूटीन पे, डेली टारगेट्स पे फोकस करिए कि क्या जो मैंने आज डिसाइड किया था वो पूरा किया या नहीं किया। रिजल्ट का सोच के अपने आप को जो है परेशान मत करिए कि क्या होगा, नहीं हुआ तो क्या होगा, बट अपनी कोशिश पूरी करिए, कोशिश पे ध्यान रखिए, रिजल्ट पे ध्यान मत दीजिए। जितना ज़्यादा रिजल्ट पे ध्यान दोगे उतना ज़्यादा आपको प्रॉब्लम होगी, तैयारी नहीं कर पाओगे, ठीक है। और बात रही रिजल्ट की कि मैम क्या इस टाइम के दौरान सभी को ऐसे एंजाइटी होती है कि हाँ पता नहीं निकलेगा या नहीं निकलेगा, तो it's very common among aspirant, ये सबको ही होती है। आप कोई ऐसे इंडिविजुअल नहीं है कि आपको अकेले को ही ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। काफ़ी बेसिक प्रॉब्लम है ये हर एक एस्पिरेंट की, बट वो एस्पिरेंट इसमें से निकल जाते हैं जो इसको अवॉइड कर देते हैं। अवॉइड कैसे करते हैं? अपनी डेली गोल्स पे फोकस करके। हमारा जो जनरल पेपर है इसमें टोटल पाँच सब्जेक्ट्स होते हैं और इन पाँच सब्जेक्ट्स में दो सब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं जो काफ़ी स्कोरिंग माने जाते हैं। सभी एस्पिरेंट इन्हीं को पहले टारगेट करते हैं और इनको कंप्लीट करते हैं, then इनकी प्रैक्टिस करते रहते हैं। तो ये दो सब्जेक्ट हमारे होते हैं, हिंदी और रीजनिंग। आप अगर चाहें, आप अगर बिगनर हैं तो भी आप इस इन दो सब्जेक्ट्स को विद इन अ वन मंथ जो है कंप्लीट कर सकते हैं और उसके बाद आप जितनी प्रैक्टिस करते जाएंगे उतना ही ज़्यादा आपका अच्छा स्कोर बनता जाएगा। और हिंदी की हम बात करें तो इसमें आपको सबसे पहले खुद को एनालाइज करना है कि आप कहाँ पे हैं एंड uh, कैसे करेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाने हैं और उन प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को लगाने के बाद अपना नोटपैड पे नोट बनाने हैं कि कौन सा टॉपिक में आप वीक हो, कौन से आपके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं। तो जैसे ही आप ये टास्क कंप्लीट करते हो उसके बाद यूट्यूब पे किसी भी यूट्यूब चैनल से आप अपने कंसेप्ट्स को क्लियर कर सकते हो। कोई भी स्पेसिफिक बुक लेने की इसमें आवश्यकता नहीं है because समय कम है और आपको ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट अगर चाहिए है तो आपको एक अलग मेथड से अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू करना पड़ेगा। तो पहले क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए और फिर एनालाइज कीजिए कि कौन से वीक पॉइंट्स हैं, सिर्फ उन्हीं टॉपिक्स को यूट्यूब चैनल पे सर्च करिए और क्लियर कर लीजिए। इसके साथ साथ मैं बताना चाहूँगी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के लिए आप कौन सी बुक फॉलो कर सकते हैं। तो बुक का नाम है किरण पब्लिकेशन। आप सर्च करेंगे गूगल पे triple S B previous year questions by Kiran publication तो वो आ जाएगा, कंपाइलेशन आपको वो बुक मिल जाएगी। इसके अलावा एक टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम जो है आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, वो आप सर्च करेंगे टेलीग्राम पे जाके तो वो चैनल जो है बेस्ट चैनल है। वहाँ पे हर एक सोर्स मिलता है आपको DSSSB exam से रिलेटेड, तो आप उस चैनल को फॉलो कर सकते हैं, काफ़ी रिलायबल चैनल वो है। और इसमें जो ये दोनों सब्जेक्ट्स हैं, हम बात करें कि इनमें टारगेट क्या रखें कि स्कोर कितना रहना चाहिए, तो कम से कम 17 से 18 नंबर का आपका स्कोर इसमें रहना ही रहना चाहिए अगर आप एक ओवरऑल अच्छा खासा स्कोर करना चाहते हैं तो। इसके बाद हम बात करते हैं कि जीके के लिए क्या करें? तो जीके के लिए सबसे पहले काफ़ी कमेंट सेक्शन में स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि मैम क्या हम एनसीईआरटी को करें? तो अभी इतना समय नहीं है कि आप एनसीईआरटी उठाएँगे और उनको फिर कंप्लीट करेंगे और उससे जो है आउटपुट आपको देखने को ज़्यादा नहीं मिलेगी, क्योंकि आप उसको अच्छे से कर ही नहीं पाएँगे। एनसीईआरटी को करने के लिए काफ़ी अच्छा खासा समय चाहिए होता है। अगर आप अपने ग्रेजुएशन में हैं, आपको पता है टीचिंग लाइन में आपको जाना है या कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करनी है, तो आप इस ऑप्शन को ले सकते हैं। But right now you are in a revision phase, आपका एग्जाम काफ़ी नियर बाई है एंड तो मैं यही कहूँगी कि आप एनसीईआरटी को ऑप्ट ना करें। इसके अलावा आपको क्या फोकस करना है कि आप करंट अफेयर्स करें। Try to score minimum marks in GK, सबका इतना ही स्कोर रहता है 10 से 12 नंबर। तो ये 10 से 12 नंबर बनाने के लिए आपको स्मार्ट तरीके से पढ़ना पड़ेगा। तो करंट अफेयर्स आप कर सकते हैं क्रेजी जीके ट्रिक चैनल से। यहाँ पे टॉपिक वाइज भी आपको करंट अफेयर्स मिलेंगे और मंथली करंट अफेयर्स भी मिलेंगे। मैम कितने करने हैं? तो जब भी आपकी एग्जाम डेट रिलीज होती है उस मंथ को छोड़ के जो पिछले 12 महीने हैं वो करंट अफेयर आपको करना ही करना पड़ेगा और जो लेटेस्ट सिक्स मंथ का जो करंट अफेयर है वो आपके टिप्स पे होना चाहिए। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। और जो ये चैनल है क्रेजी जीके ट्रिक चैनल, इसी चैनल से आप, आप अपनी स्टेटिक जीके का पोर्शन भी कवर कर सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना है सिर्फ दो चीजों पे, static GK and current affair. और अगर आप साइंस के स्टूडेंट्स रहे हैं तो आप जनरल साइंस कर सकते हैं, उसमें से भी दो तीन क्वेश्चन आ जाते हैं। तो इस तरीके से आप अपना स्कोर टारगेट कर पाएँगे 10 से 12 नंबर। मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट, जीके को करते वक्त ऐसा नहीं करना है कि आप सबसे बड़ी ब्लंडर क्या रहती है कि आप पूरा दिन जीके ही पढ़ते रहते हैं। This is blunder done by each and every aspirant. तो ये आपको नहीं करनी है एंड uh, कम से कम इसको समय देना है, लिमिटेड चीजें पढ़नी है और उनको बार-बार रिवाइज करना है ताकि आपको आउटपुट एक अच्छी खासी मिल जाए। बात करें हम इंग्लिश की, तो इंग्लिश में सबसे पहले दिक्कत क्या आती है कि मैम वोकेबलरी याद नहीं होती है और वोकेबलरी की जो स्कोर रहता है वो रहता है 4 से 5 नंबर। तो इनको कैसे कवर करें? तो अभी आपके पास इतना समय नहीं है कि आप मेथड्स को यूज़ करें, जैसे कि न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू करो, एडिटोरियल पढ़ना शुरू करो, बुक रीडिंग करो। तो आपके पास इतना समय नहीं है कि आप ये सब करेंगे और फिर आप वोकेबलरी डेवलप करेंगे। तो इस एग्जाम के लिए आपको क्या करना चाहिए? तो एक बुक आती है, नीतू सिंह एक मैम है इंग्लिश के लिए, तो उनकी एक बुक आती है जिसमें अच्छी खासी वोकैब, ट्रेडिशनल वोकैब हम बोल सकते हैं, वो दी गई है। तो वहाँ से अपने वोकैब के पोर्शन को कवर करिए, रटिए कैसे भी लिख के, बोल के आपको ये करना ही करना पड़ेगा। और उसके बाद आप अपने DSSSB के जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा रहे होते हैं, उस दौरान जो उसमें आपकी वोकैब पूछी गई है और वोकैब के नीचे जो फॉर एग्जांपल क्वेश्चन में एक वर्ड दिया गया है, उसका चार ऑप्शन दिए गए हैं कि सिनोनिम बताइए, तो आप उन पाँचों वर्ड को याद कर लीजिए कि किसका क्या मीनिंग है। हो सकता है आने वाले एग्जाम में जो वर्ड ऑप्शंस में दिया गया था वो क्वेश्चन बन के आ जाए। नेक्स्ट हम बात करें कि जो पंद्रह नंबर बचे हैं बाकी वो क्या रहते हैं, तो वो रहता है ग्रामर पोर्शन और साथ में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। तो जैसे ही आप अपनी वोकैब कंप्लीट करते हैं उसके बाद आपको क्या करना है, न्यूज़पेपर में, इंग्लिश न्यूज़पेपर में कोई भी एक बेसिक न्यूज़ का एक पैराग्राफ उठाइए और उसको पढ़ने की कोशिश करिए और आप खुद एनालाइज करिए कि क्या आप उसको कॉम्प्रीहेंड कर पा रहे हैं, क्या आपने इतनी सारी जो वोकेबलरी है उसमें से एक दो शब्द आपके रिवाइज हो रहे हैं। तो जब आप ऐसा करेंगे तो आपको खुद फील होगा कि हाँ, कि जो वर्ड्स मैंने नीतू सिंह बुक से पढ़े थे वो यहाँ पे रिपीट हो रहे हैं और रिवाइज भी हो रहे हैं। तो ऐसे करके आप अपनी अपनी प्रिपरेशन को कैरी फॉरवर्ड करना है। बात करें हम ग्रामर की, तो ग्रामर रूल्स बुक भी फॉलो कर सकते हैं और अगर आप दूसरा मेथड ऑप्ट करना चाहते हैं तो एक वीडियो मिलेगी आपको 120 रूल्स बाय निमिषा बंसल। तो इस वीडियो को आप फॉलो करिए, कम समय में जो है आपकी ग्रामर के रूल्स जो हैं रिवाइज हो जाएँगे। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। और इंग्लिश में आपको टारगेट लेके चलना है। अगर आप एवरेज स्टूडेंट है, आपको लगता है कि ये वीक है, अगर आप ये सब कर लेंगे तो कम से कम अपना टारगेट रखिए कि मिनिमम आप तेरह से पंद्रह नंबर लेके ही आए, अदरवाइज सिलेक्शन होना, मेरिट में आना इम्पॉसिबल हो जाएगा। अब हम बात करते हैं मैथ्स की। तो जो मैथ्स है काफ़ी डिफिकल्ट होता है, काफ़ी एस्पिरेंट को फील होता है कि it's very difficult for me, और ऐसा मेरे को भी लगता था। और बीइंग एवरेज स्टूडेंट ये सबको ही लगता है कि नहीं, कैलकुलेशन ज़्यादा है, कंसेप्ट समझ नहीं आ रहे हैं। तो इसमें आपको करना क्या है, बेसिकली आपको पता है डीएसएसबी में अर्थमेटिक पूछा जाता है। कुछ टॉपिक्स हैं ऑलरेडी हमारी प्रीवियस वीडियो में बताए गए हैं कौन-कौन से अर्थमेटिक के टॉपिक्स होते हैं। तो उन टॉपिक्स में से भी आपको वो टॉपिक चूज करने हैं जो काफ़ी ईजी होते हैं और स्कोरिंग भी होते हैं, जिससे आपका कम से कम जो मिनिमम स्कोर है दस से बारह नंबर वो आपके मैथ्स में बन जाए। तो वो जैसे टॉपिक हो गया सबसे पहले डाटा इंटरप्रिटेशन, तो दो से तीन क्वेश्चन आते हैं, और जैसे बार ग्राफ, पाई चार्ट, इसके बेस पे तीन, दो से तीन क्वेश्चन जरूर आएँगे। तो सबसे पहले उन बीस क्वेश्चन में उन तीन क्वेश्चंस को उठाइए और उनको सोल्व करने की कोशिश कीजिए। उसके बाद हम टॉपिक लेके चलते हैं, जैसे कि परसेंटेज हो गया, इजी टॉपिक है और ये अर्थमेटिक का बेस है। अगर आप परसेंटेज नहीं करोगे तो पूरा मैथ्स आपसे नहीं हो पाएगा। देन आप कर सकते हैं profit and loss, C I and S I, और इसके साथ साथ जो बेसिक्स है मेंसुरेशन टॉपिक का वो आपको होना चाहिए कि अगर कोई क्वेश्चन ऐसा आता है जो डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड है तो आप उसको सोल्व कर पाएँ। एंड इसके साथ साथ स्पीड, टाइम एंड डिस्टेंस, तो ये टॉपिक अगर आप कर लेंगे तो आप आराम से 10 से 12 नंबर स्कोर कर पाएंगे। और इसके साथ साथ जिनको लगता है कि नहीं we are good at maths, तो आपको क्या करना है, अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डायरेक्ट सोल्व करना शुरू करिए। और जो, जिन टॉपिक से क्वेश्चन आपको सोल्व नहीं हो पा रही हैं, टॉपिक्स को आप जो है डायरेक्टली यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हैं और वहां से हेल्प ले सकते हैं। I hope आपको ये uh, सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे, डूज एंड डोंट्स क्या करना है क्या नहीं करना है। और बुक मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, किरण पब्लिकेशन की बुक काफ़ी फेमस रहती हैं हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, तो इनका एक DSSSB previous year question general paper के लिए भी एक बुक मिलेगी, तो आप वो फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल जो स्क्रीन पे मैंने अभी शेयर किया था, आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा रिलायबल चैनल है, बेस्ट चैनल है for DSSSB exam, तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं। And uh, in the end, I would like to say only one thing, that if I can do, you can also do. If I can crack the exam being an average aspirant, then आप भी इस एग्जाम को क्लियर कर सकते हैं। प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। आपने सुना है practice makes a man perfect, तो आपको परफेक्ट तो नहीं बनना है, बट हाँ सिलेक्शन लेना है तो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, डेली करनी पड़ेगी। जब तक एग्जाम नहीं हो जाता है आपको हर दिन प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। Thank you and yes, you can like our video, share it with your friends and do subscribe our channel for more such guidance videos.